Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आप अपना youtube studio के ऊपर you can now take a short policy training to make your community guidelines warning expire ये मैसेज यहाँ पर देखते हो, यहाँ पर आपको इस मैसेज के बारे में जानना है कि ये हम लोगों को क्यों आया है और यहाँ पर इसका क्या मीनिंग है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि हमारे चैनल के ऊपर you can now take a short policy training to make your community guideline warning expire. यहाँ पर आप अभी यूट्यूब का कहना है कि जो आपके चैनल के ऊपर अगर वार्निंग स्ट्राइक आ रखा है, अभी आप एक छोटा सा ट्रेनिंग का आप एक छोटा सा ट्रेनिंग लेकर आप ये जो कम्युनिटी गाइडलाइंस वार्निंग है वो एक्सपायर आप कर सकते हो, वो हटा सकते हो आपके चैनल से। पहले क्या होता था, जो अगर आपके पास वार्निंग स्ट्राइक आ जाती थी यूट्यूब की ओर से तो वो आपकी परमानेंट आपके चैनल पर रह जाती थी, उसको आपको रिमूव करने का कोई ऑप्शन नहीं था, ठीक है। बट अभी यूट्यूब ने एक नया अपडेट निकाला है जिसका यूज करने से आप यहाँ पर ये वार्निंग स्ट्राइक हटा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि डिसमिस और लर्न मोर का दो ऑप्शन दिखा रहे हैं। कई लोग इसलिए भी घबरा रहे हैं, अगर हम लोगों ने ये डिसमिस कर दिया तो हमारा चैनल डिलीट हो जाएगा। ऐसा नहीं है, आप यहाँ पर ये लर्न मोर करके आप इसके बारे में पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो और आपको डिसमिस नहीं करना है। आपको सिर्फ लर्न, लर्न मोर पर क्लिक करके जो यूट्यूब की पॉलिसीज हैं उसके बारे में एक बार यहाँ पर बताया गया है कि आप यहाँ पर उसको कैसे रिमूव कर सकते हो आपके वार्निंग स्ट्राइक को, ठीक है। तो हम लोग इसको अच्छे से जानेंगे और अच्छे से जानेंगे तो हम लोग चलते हैं अपने डेस्कटॉप के ऊपर, लैपटॉप के ऊपर, जहां हम लोगों ने यूट्यूब जो हमारा चैनल है उसको लॉगिन करके रखा है। तो हम लोग चलते हैं अभी हमारे डेस्कटॉप के ऊपर। तो फ्रेंड्स, ये आपको यहाँ पर जानने को मिलेगा कि आपको ये वार्निंग का जो मैसेज है वो आया क्यों है। यहाँ पर हम लोगों ने अपना जो चैनल है यहाँ पर ओपन करके रखा है। यहाँ पर देख पा रहे हो कि आप यहाँ पर हम लोगों को एक वार्निंग स्ट्राइक मिला हुआ है। तो यूट्यूब बोलता है कि अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो आपको एक छोटा सा ट्रेनिंग लेना है यहाँ पर, और वो ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद 90 दिन के बाद आपका ये जो वार्निंग स्ट्राइक है यहाँ से हटा दिया जाएगा, ठीक है। तो यही है इसका मतलब कि आपको एक छोटा सा ट्रेनिंग लेना है। ट्रेनिंग क्या होता है? ट्रेनिंग का मतलब है कि आपके सामने कुछ क्वेश्चन आपको बताए दिए जाएंगे जिनका आंसर आपको देना है। उस आंसर, वो क्वेश्चन किस टाइप के होते हैं? क्वेश्चन वो होता है कि आपसे कहा जाता है अगर आप अपना यूट्यूब चैनल के ऊपर कोई हार्मफुल या कंटेंट यूज करते हैं तो वो वायलेशन है या नहीं है। तो बस ऐसे इस टाइप के आपको क्वेश्चन आपके सामने किए जाएंगे और बताया जाएगा इन फ्यूचर अगर आपको warning strike आता है वो किस वजह से आएगा और क्यों आएगा, ठीक है, उसमें सारा एक्सप्लेन किया गया है। आप वो लर्न मोर पर जाकर भी रीड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर हम देख पा रहे हो कि यहाँ पर हमारा एक कम्युनिटी वार्निंग स्ट्राइक है। इसका ट्रेनिंग कैसे कंप्लीट करना है इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, मेरे चैनल पर आप जाके देख सकते हो। मैंने ऑलरेडी इसके लिए एक वीडियो बनाया हुआ है, आप यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पर एक मैंने एक वीडियो बना के रखा है, ये वाला वीडियो है, तो आप यहाँ पर जाके देख सकते हो। पूरा इसके अंदर मैंने समझाया हुआ है कि आपको जो वार्निंग है वो कैसे हटाना है और उसके क्वेश्चन क्या आपको आंसर देना है, सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर बताया गया है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जाके इस वीडियो को भी देख लेना है। ओके, अभी हम लोग चलते हैं वापस से हमारे मोबाइल डेस्क मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग वापस से अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हो सकता है आपको डिसमिस और टेक, टेक ट्रेन, ट्रेनिंग का एक ऑप्शन मिल जाए, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर लर्न मोर मिल रहा है तो आप लर्न मोर पर क्लिक कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर टेक ट्रेनिंग का ऑप्शन मिलता है तो आप वहां पर टेक ट्रेनिंग, टेक ट्रेनिंग करके वो आपको कंप्लीट कर देना है। तो देखिए, यहाँ पर आपको एक टेक, अ, ट्रेनिंग का ऑप्शन मिलेगा अगर आप डेस्कटॉप मोड पर ओपन करते हो इसको। तो आपको क्या करना है, जस्ट आप आपको यहाँ पर टेक ट्रेनिंग पर क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पूरा व्यू देखने को मिल जाएगा टेक ट्रेनिंग के लिए। यहाँ पर आपको सब बताया जाएगा कि यहाँ पर आपको क्या-क्या ऑप्शन चेक करने हैं, क्या-क्या देखने हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसको कंप्लीट करके रखा है, तो इसलिए मेरे को यहाँ पर जो मेरे चैनल के ऊपर ये एक्सपायर हो जाएगा 20 को। इसके लिए मैंने वो ऑलरेडी वीडियो आपको बताया है कि वो वहां पर जाके देख लीजिए आगे का प्रोसीजर क्या है, ट्रैक ट्रेनिंग के लिए आपको क्या-क्या स्टेप करने हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है और यहाँ पर आपका जो ट्रेनिंग है वो कंप्लीट कर लेना है।
यहाँ पर अगर आपको आपने ऑलरेडी कंप्लीट करके रखा है तो जस्ट आपको लर्न मोर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको रीड कर लेना है कि जो ये वार्निंग है वो आपको क्यों आया है और आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी है इन फ्यूचर कि आपको ये यहाँ पर वार्निंग स्ट्राइक ना आए, ठीक है। ये 90 दिन के बाद आपका यहाँ पर जैसे ही आप अपना ट्रेनिंग कंप्लीट कर लोगे तो 90 दिन के बाद आपका ये यहाँ से हट जाएगा। ओके, जो यहाँ पर आपका फर्स्ट स्ट्राइक आता है, यहाँ पर इसके बारे में पढ़ लीजिए अच्छे से। यहाँ पर सेकंड स्ट्राइक के लिए क्या रहेगा आपका, और थर्ड स्ट्राइक के बाद अगर आपके पास थर्ड स्ट्राइक आ जाता है तो आपका चैनल भी डिलीट हो सकता है। यहाँ पर ऐसा सब कुछ इसके अंदर एक्सप्लेन किया हुआ है, आप ये एक बार यहाँ पर रीड कर लीजिए, ठीक है। सो आई होप आप समझ गए होंगे कि ये जो आपके पास वार्निंग का मैसेज आ रखा है वो क्या है। ओके, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना और बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you so much.